नमस्कार दोस्तों, मैं राजाराम शर्मा और आज हम बात करेंगे ह्यूमन स्केलेटन मतलब कंकाल तंत्र के बारे में, जो skeleton system है ह्यूमन के अंदर उसके बारे में। तो देखिए क्या होता है कंकाल तंत्र के अंदर, हड्डियों के बारे में जानकारी ली जाती है। तो skeleton system को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, कंकाल तंत्र को दो भाग में डिवाइड करते हैं। एक तो होता है एक्सटर्नल और एक होता है इंटरनल, मतलब बाह्य कंकाल और आंतरिक कंकाल। अगर हम बाह्य कंकाल की बात करें तो बाह्य कंकाल में बाल, नाखून या फिर जानवरों की बात करें तो सींग और खुर आते हैं। तो इस तरीके से ये किस में आएंगे, बाह्य कंकाल में। अगर हम बात करते हैं आंतरिक कंकाल की, तो जो अब पढ़ा जाता है वो आंतरिक कंकाल पढ़ा जाता है और आंतरिक कंकाल में हड्डियों से बनी हुई संरचना आती है जिसको इंटरनल एस्केलेटन कहते हैं। ठीक है, तो किसकी संरचना आएगी, हड्डियों की। क्लियर हुआ, हड्डियों से बनी हुई संरचना जो कि शरीर के अंदर होती है। अब इसमें जो हड्डियां हैं उसकी हम बात करें तो हड्डियां बनी किस चीज की होती हैं। देखिए हड्डियां दो पार्ट्स इसके अंदर मिलेंगे, हड्डियों के अंदर कौन-कौन से मिलेंगे, हड्डियों के अंदर दो पार्ट्स मिलते हैं। एक तो लिक्विड द्रव पार्ट होता है, द्रव भाग जो होता है हड्डियों के अंदर वो कौन सा होता है, जल, पानी। ठीक है, ये मिलता है 25%, मतलब हड्डी के अंदर 25% क्या मिलेगा, पानी मिलेगा। उसके बाद में सॉलिड पार्ट जो होगा, ठोस भाग जो होगा हड्डी के अंदर, वो ठोस भाग कौन सा है, वो ठोस भाग जो होता है उसे हम दो भागों में बांटते हैं। कौन कौन सा, एक तो होता है ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसे बोलेंगे कार्बनिक पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ। दूसरा होता है अकार्बनिक पदार्थ, अकार्बनिक पदार्थ। क्लियर हुआ। हड्डियों के अंदर जो हड्डियों का संगठन हम देख पा रहे हैं, संगठन को समझने के लिए हड्डियों को हम, हड्डियों के संगठन को हम दो भागों में बांटते हैं। दो भाग कौन-कौन से हैं, पहला तो है द्रव भाग। हड्डियों के अंदर क्या मिलेगा, द्रव। जो हड्डियों का द्रव भाग है उसमें क्या आता है, जल होता है 25%। और जो ठोस भाग है उसमें दो पदार्थ हो सकते हैं, एक तो होंगे कार्बनिक और दूसरे होंगे अकार्बनिक। जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं प्रोटीन। ठीक है, हड्डी के अंदर क्या मिलेगा, प्रोटीन मिलेगा। और प्रोटीन कितना होता है, प्रोटीन होता है यहां पे 30%। अकार्बनिक जो पदार्थ हैं, अकार्बनिक पदार्थों में आते हैं खनिज लवण, जिसमें कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और इनके जो फॉस्फेट और कार्बोनेट होते हैं। ठीक है, तो इन सब को मिलाकर के अकार्बनिक पदार्थ होते हैं और जो अकार्बनिक पदार्थ होते हैं वो टोटल होते हैं 45%। ठीक है, तो इस तरीके से अगर हम हड्डी का संगठन देखें तो क्या आ गया, जल कितना आएगा, 25, ठीक है, 25% जल आ गया। फिर प्रोटीन की अगर हम बात करें तो प्रोटीन कितना आ जाता है? प्रोटीन आ जाता है यहाँ पे 30%। और जितने भी खनिज लवण हैं जिसमें अकार्बनिक पदार्थ आते हैं, इनऑर्गेनिक कंपाउंड आते हैं, मैं आपको बता चुका हूं कि खनिज लवणों में क्या आएंगे, कैल्शियम और मैग्नीशियम के कार्बोनेट, इसके अलावा अन्य जो सूक्ष्म मात्रिक तत्व होते हैं वो भी। ठीक है, तो यहाँ पे हम डाल सकते हैं खनिज लवण। ठीक है, और जो खनिज लवण है वो कितने आते हैं, 45%। इस तरीके से आ जाता है हड्डी का संगठन। तो आपकी हड्डी का संगठन हुआ, हड्डी किस चीज से मिलकर बनी है, ठीक है, जिसमें 25% पानी है, 30% प्रोटीन है, और उसके अलावा क्या मिलेगा हमें, 45% खनिज लवण मिलते हैं। इन खनिजों में जो मुख्य खनिज होता है वो है कैल्शियम। देखिए हमारे शरीर में जितना भी कैल्शियम होता है उसका उसका 99% भाग हड्डी और दांतों के अंदर मिलता है। हमारे शरीर में लगभग 1200 ग्राम के आसपास जो कैल्शियम होता है उसका 99% भाग कहाँ पे मिलेगा आपको, हड्डियों और दांतों के अंदर। क्लियर हुआ भाई? तो ये तो हमने पढ़ा है हड्डी का संगठन। क्लियर है, हड्डी का संगठन। हड्डी के संगठन में आप पढ़ चुके हैं किस चीज से हड्डी मिलके बनी होती है। अब आगे हम देखते हैं, प्रश्न आता है हड्डियों की संख्या कितनी होती है। अगर हम काउंटिंग करें हड्डियों की संख्या, तो संख्या मानव के अंदर कितनी होती है, तो देखिए जो होता है new born baby, new born baby जो बच्चा एक दो दिन पांच दिन का होता है उसके अंदर हड्डियां नहीं होती हैं, उनका पूरा का पूरा शरीर उपास्थि का बना होता है। ठीक है, और उपास्थि जिसको कार्टिलेज बोलते हैं, उपास्थि क्या होती है, हड्डी का प्री पदार्थ होता है। जब वातावरण में वो बच्चा रहता है, बाहरी एनवायरनमेंट में रहता है, तो वो धीरे धीरे उपास्थि अस्थि में कन्वर्ट हो जाती है। और जब प्रारंभ में उसके अंदर हड्डियों का निर्माण होता है तो वो टोटल हड्डियां कितनी होती हैं, वो होती हैं 306। आप याद रखेंगे न्यू बॉर्न बेबी दो दिन चार दिन का जब होता है तो उसके अंदर हड्डियां नहीं होती हैं। आप देखते हैं ऐसे ऐसे आप सर में लगा के देखेंगे तो क्या है, अंदर घुस जाएगी। आप यहां से उनको ऐसे हड्डी को मोड़ के देखेंगे तो आसानी से हड्डी मुड़ जाएगी। तो ये सब चीजें किसकी वजह से, कि यहाँ पे हड्डी नहीं है, हड्डी नहीं है क्या है, उपास्थि। जब वो वातावरण में रहता है तो धीरे धीरे टाइट होते हैं और उपास्थि अस्थि में कन्वर्ट हो जाती है। आप ये देखते हैं कान, कान को हम ऐसे आसानी से फोल्ड कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि इसके अंदर उपास्थि है, टाइट है लेकिन उपास्थि है, फोल्ड की जा सकती है। तो बच्चे के अंदर प्रारंभ में कितनी? 306। जैसे जैसे वो उसकी एज बढ़ती है तो कुछ हड्डियां धीरे धीरे जुड़ करके और कम होने लग जाती हैं। जैसे 10 हड्डी एक साथ जुड़ी तो 9 हड्डियां कम हो गई, फिर 4 हड्डी एक साथ जुड़ी तो फिर 3 हड्डियां कम हो गई, 5 हड्डी एक साथ जुड़ी 4 हड्डी कम हो गई। इस तरीके से लास्ट में जब पूर्ण मैच्योर हो जाता है व्यक्ति, स्वस्थ और एक वयस्क व्यक्ति के अंदर हड्डियों की संख्या जो देखी जाती है वो होती है कितनी? 206। तो आप ये फिगर याद रखें और ये फिगर याद रखें, ठीक है। बच्चों के अंदर 306, ठीक है, और कई बार कंडीशन, स्पेशल कंडीशन जब उत्पन्न हो जाती है तो 305 हो सकती है, नहीं तो 306 होती है, ठीक है। और मैच्योर व्यक्ति में कितना, परिपक्व और एक वयस्क व्यक्ति में कितने होती हैं? 206। क्लियर हुआ भी? हमने पढ़ा हड्डी का संगठन, हमने पढ़ा हड्डी की संख्या। अब हम ये पढ़ेंगे कि हमारे शरीर में कितनी हड्डियां हैं, 206, तो कौन-कौन सी हैं, काउंट करके देखते हैं, ठीक है। तो देखिए इसको हम करते हैं काउंट कैसे, चलो इसको हटा देते हैं, ये हम पढ़ चुके हैं इसलिए इस वाले पोर्शन को हम हटा देते हैं, ठीक है भाई। यहां तक का पोर्शन हमने हटा दिया। अब देखिए क्या है, हम इसकी बात करते हैं कि ये वाला जो आप देख पा रहे हैं ये ह्यूमन स्केलेटन है, मानव का कंकाल तंत्र है, ठीक है। जो आप देख पा रहे हैं ये क्या है, ह्यूमन स्केलेटन, मानव का एक कंकाल तंत्र है। इस मानव के कंकाल तंत्र की अगर हम बात करें तो देखिए इसमें आप दो तरीके से देख पा रहे हैं, एक तो रेड वाला जो पोर्शन है ये वाला, ये रेड वाला जो पोर्शन है, और एक आप देख पा रहे हैं ये जो ब्लू कलर का है, ठीक है। तो ये इसलिए किया हुआ है कि मानव के कंकाल को समझने के लिए हम दो भागों में बांटते हैं। वो दो भाग कौन-कौन से हैं? वो दो भाग हैं, एक तो होता है अक्षीय कंकाल, एक्सिस स्केलेटन, अक्षीय कंकाल, ठीक है। उसके अलावा दूसरा होता है अपेंडिकुलर, या फिर उसे बोलेंगे उपांगीय कंकाल। दूसरा होता है उपांगीय कंकाल। क्लियर हुआ भाई? हमने क्या पढ़ा, मानव का कंकाल दो भागों में बटा हुआ है, एक तो है अक्षीय कंकाल, दूसरा उपांगीय कंकाल। अब कौन-कौन से भाग हैं ये? देखिए ये जो आप देख पा रहे हैं ये बिल्कुल नीले कलर का, ठीक है, ये जो आप नीले कलर का देख पा रहे हैं ये, ये वाला जो पोर्शन है ठीक है, ये वाला भाग किसके अंदर आता है? ये वाला भाग आता है अक्षीय कंकाल के अंदर। किसके अंदर आएगा भाई? अक्षीय कंकाल के अंदर। ठीक है, ये अक्षीय कंकाल के अंदर आता है तो इसको हम एक्सिस स्केलेटन कहते हैं। ठीक है, उसके अलावा जो हाथ और पैर की हड्डियां होती हैं वो आती हैं उपांगीय कंकाल के अंदर। हाथ और पैर की हड्डियां आती हैं उपांगीय कंकाल के अंदर। क्लियर हुआ? अब इनको हम आपको बताते हैं कितनी और कौन-कौन सी हड्डियां होती हैं। अगर हम अक्षीय कंकाल की बात करें तो देखिए अक्षीय कंकाल के अंदर कितनी होती हैं? अक्षीय कंकाल के अंदर कुल 80 हड्डियां होती हैं। कैसे कैसे देखिए भाई, कैसे होती हैं। हम बात करते हैं कपाल। ये ये वाला जो ऊपर वाला भाग, ये वाला कपाल, कौन सा है कपाल? ये अपने जहां पे बाल पाए जाते हैं इसको हम बोलते हैं कपाल। जहां पे हमें बाल पाए जाते हैं उसको क्या बोलते हैं भाई? कपाल। ठीक है, जहां पे बाल पाए जाते हैं उसको बोला जाता है कपाल। ठीक है, और कपाल के आठ हड्डियां होती हैं कपाल के अंदर। कितनी हड्डियां होती हैं? आठ। कपाल में जो हड्डियां पाई जाती हैं वो हैं आठ। ये आठ हड्डियां मिलकर के एक स्ट्रक्चर बनाएंगी, एक संरचना बनाएंगी। उस संरचना को कहा जाता है क्रेनियम। क्या कहते हैं? क्रेनियम। ठीक है, ये आठ हड्डियां और आठ हड्डियों की जो स्ट्रक्चर बनेगी उसे बोलेंगे क्रेनियम। तो ये कपाल वाला भाग या जो क्रेनियम है इसमें कितनी हड्डियां होती हैं? आठ हड्डियां होती हैं। कपाल के अंदर जो जगह बच जाती है उसको बोल देते हैं क्रेनियल कैविटी, और क्रेनियल कैविटी में मस्तिष्क हमारा रखा होता है। क्लियर हुआ अभी? तो ये कपाल है और इसके अंदर होती हैं आठ हड्डियां। अब हम बात करते हैं चेहरे की। ठीक है, तो चेहरे पर हड्डियां होती हैं चौदह। ठीक है, ये जो आगे की तरफ यहां आप देख पा रहे हैं, इसको हम थोड़ा सा और जूम कर दें। ठीक है, ये अगर आप देख पा रहे हैं यहां ये, तो ये आठ हड्डियां इसके, ये सॉरी आठ हड्डियां कपाल पे होती हैं और चेहरे वाले भाग पर कौन सी कितनी हड्डियां होती हैं? चौदह हड्डियां। उसके बाद कपाल, दूसरा चेहरा, फिर आते हैं थोड़ा सा और नीचे कान। कान के अंदर तीन हड्डियां होती हैं, मैलियस, इनकस, स्टेपीज, और वो होती है मध्य कर्ण के अंदर। मध्य कर्ण मतलब कान के मध्य भाग में होती हैं तीन हड्डियां, मैलियस, इनकस, स्टेपीज, जो आप सब जानते भी हैं कि स्टेपीज कान के अंदर मिलती है और शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है। ठीक है, तो कान की अगर हम बात करें तीसरे नंबर पे कान, कान में कितनी? एक तरफ तीन, दूसरी तरफ तीन और टोटल हो जाती हैं छह। तो कान के अंदर कितनी हड्डियां हो गई? छह हड्डियां हो गई। फिर और थोड़ा नीचे चलते हैं और एक आती है हॉइड। हॉइड जिसको हम कंठ अस्थि भी बोलते हैं, कंठ के अंदर मिलती है यहां पर, ठीक है। इसको हम क्या बोल रहे हैं? हॉइड। ये कंठ अस्थि है, जब आप बोलेंगे तो यहां से वॉइस आती है, आवाज आती है। तो ये कौन सी? कंठ के अंदर मिलने वाली हड्डी जिसको हम बोलते हैं हॉइड। और ये एकमात्र ऐसी हड्डी है जो कंकाल तंत्र से दूर रहती है। एकमात्र ऐसी हड्डी है जो कंकाल तंत्र में कहीं पे भी अटैच नहीं होती है, अलग सेपरेट है सबसे, ठीक है। हॉइड होती है नहीं एक, ठीक है, ये आपको याद रखनी है, सबसे अलग होती है। अच्छा, इसके बाद और अगर हम देखें, इसके बाद और हम देखें तो और थोड़ा आगे चलते हैं। फिर किसकी बात आती है? रिब्स, पसलियां, ठीक है। पसलियां सब जानते हैं, जोड़े के रूप में पूछ ली जाती है। पसलियां जोड़े के रूप में पूछ ली जाती हैं और ये कितनी होती हैं? ये होती हैं भैया चौबीस, ठीक है। बारह जोड़े, है ना, ट्वेल्व पेयर्स होते हैं, बारह जोड़ी होती हैं। और ये किसके रूप में होती हैं? जोड़े, ये कितनी होती हैं टोटल? चौबीस होती हैं, ट्वेंटी फोर। पसलियों को बीच में जोड़ने वाली एक संरचना होती है यहाँ पे, ये पसलियां हैं, ठीक है, आप देख पा रहे हैं ये पसलियां हैं। और पसलियों को यहां से जो ये जोड़ रही है, ये, ये वाला भाग, ये वाला भाग, इसको बोलेंगे स्टर्नम। स्टर्नम क्लियर हुआ? स्टर्नम कितनी है? एक। और फिर आ जाती है बैकबोन, रीढ़ की हड्डी, ठीक है। रीढ़ की हड्डी के अंदर जिसको हम बोलेंगे मेरुदंड, ठीक है। इसमें हड्डियों की संख्या कितनी होती है? ट्वेंटी सिक्स, ठीक है भाई, ट्वेंटी सिक्स, छब्बीस। तो अब इनको काउंट कीजिए कितनी हो रही है। देखिए छब्बीस, बावन, बावन और आठ साठ और बीस अस्सी। तो इस तरीके से एक्सिस एस्केलेटन, अक्षीय कंकाल के अंदर हड्डियों की संख्या कितनी हो जाती है? अस्सी। हो गया भी क्लियर। ये हो जाता है अक्षीय कंकाल। अक्षीय कंकाल के अंदर हड्डियां होती हैं अस्सी। नेक्स्ट,
बिल्कुल डालो डालो
अब हम बात करते हैं अपेंडिकुलर एस्केलेटन, जिसको हम बोलेंगे उपांगीय कंकाल।
कहाँ पर
ठीक है, उपांगीय कंकाल। उपांगीय कंकाल में क्या होता है, हाथ और पैर की हड्डियां आती हैं। हाथ और पैर की हड्डियां, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ये जो, अ, पिंक मार्क यहाँ पे दिया हुआ है, इस पिंक मार्क में आप जो देख पा रहे हैं हाथ और पैर की हड्डियां किसमें आएंगी, उपांगीय कंकाल के अंदर आएंगी, जिसको अपेंडिकुलर स्केलेटन कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे हम देखते हैं कितनी होती हैं, कौन-कौन सी होती हैं। ठीक है, तो स्टार्टिंग में हम हाथ की हड्डियां ले लेते हैं, हाथ और पैर की हड्डियां। हाथ और पैर की हड्डियों से पहले इसमें क्या है, मेखलाएं और आती हैं। मेखला, मेखला, मेखला में एक आती है अंश मेखला, ठीक है, और एक आती है श्रोणी मेखला। अंश मेखला और श्रोणी मेखला क्या होती है, अंश कंधे को बोलते हैं, तो कंधे वाला जो भाग है ये आप देख पा रहे हैं, ये वाला भाग, ठीक है, ये वाला जो भाग है ये कंधे वाला भाग है, इस भाग को बोलते हैं अंश मेखला। और इसके अंदर दो हड्डियां होती हैं आगे की तरफ, जिसको बोलते हैं, ये हसली बोलते हैं, या इसको हम ब्यूटी बोन कहते हैं, या फिर इसको हम बोला हम बोलते हैं स्केपुला, या सॉरी स्केपुला पीछे की है, इसको बोलते हैं क्लेविकल, क्लेविकल और पीछे वाली स्केपुला। तो क्लेविकल और स्केपुला दो हड्डियां होगी और दो हड्डियां मिलकर के क्या बनाएंगी, इस अंश मेखला का निर्माण करती हैं। तो अंश मेखला में कौन सी हड्डियां होंगी, दो प्लस दो मतलब चार। श्रोणी मेखला ये कमर वाली हड्डी होती है, यहाँ पे ये आपको देख पा रहे हैं, तो कमर वाली हड्डी दोनों तरफ एक एक होती है, ये हो गई दो। टोटल जो मेखलाएं होती हैं वो कितनी हो गई, छः। क्लियर है। उसके बाद में, उसके बाद में आप देखते हैं हाथ की हड्डियां। तो देखिए हाथ की हड्डियों में ये देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहां से लेकर के यहां तक आप देख पा रहे हैं, यहां ऊपर से कंधे से लेकर के कोहनी तक, कंधे से लेकर के कोहनी तक जो हड्डी होती है उसको बोलते हैं ह्यूमरस। ठीक है, कंधे से लेकर के कोहनी तक जो हड्डी होती है उसको बोलेंगे ह्यूमरस। ये ऊपर वाला भाग हैंड और ये बीच वाला भाग कहलाता है सॉफ्ट। ठीक है, तो ये पूरी की पूरी हड्डी क्या कहलाती है, ह्यूमरस। ह्यूमरस के बाद नीचे वाला जो भाग है, बाजू वाला, यहाँ से कोहनी से नीचे, ठीक है, कोहनी से नीचे यहाँ पे दो हड्डियां होती हैं, रेडियस और अल्ना। ठीक है, रेडियस और अल्ना, एक ये हो गई, दो हो गई रेडियस अल्ना। रेडियस कौन सी है, ठीक है, ये ऊपर वाली जो आप देख पा रहे हैं अंगूठे से जुड़ी हुई है, ये कौन सी है, रेडियस। और अल्ना कौन सी है, जो पीछे की तरफ, ठीक है। तो इस तरीके से ये रेडियस और अल्ना दो हड्डियां होती हैं।
और फिर आ जाती है ये कलाई वाला भाग। कलाई वाले भाग को कहा जाता है कार्पल्स। क्लियर है? कलाई वाले भाग को कहा जाता है कार्पल्स। और इसके बाद कलाई से नीचे ये जो है हथेली वाली हड्डियाँ, इनको कहा जाता है मेटाकार्पल्स। क्लियर हुआ? नीचे वाली जो हड्डियाँ इनको कहा जाता है मेटाकार्पल्स। ठीक है, तो कार्पल्स हो गई, मेटाकार्पल्स हो गई और फ्लेंजेस या इनको बोलते हैं अंगुलास्थियाँ जो अंगुलियों के अंदर होती हैं। तो देखिए एक तो ह्यूमरस, ठीक है, तो टोटल दो हो गई, यहाँ पे दो और दो चार हो गई। कार्पल्स की बात करें तो ये कार्पल्स होती हैं आठ, एक हाथ में आठ, दूसरे में आठ। उसके बाद में ये मेटाकार्पल्स होती है हथेली में, ये कितनी होती हैं? पाँच प्लस पाँच। और बात करते हैं हम अंगुलास्थियों की, जो कहाँ मिलती हैं? अंगुलियों के अंदर। अंगुलियों में जो मिलती हैं वो चौदह चौदह मिलती है। क्लियर हुआ भाई? इस तरीके से इनकी संख्या हो जाती है साठ। ठीक है, टोटल कितनी हो गई? साठ। हमने हाथ की हड्डियों की बात की, आप काउंटिंग याद रखेंगे और इस तरीके से सीक्वेंस में याद रखेंगे। ये क्या है? ह्यूमरस, ये वाला भाग ह्यूमरस, यहाँ से यहाँ तक, कोहनी से लेके कलाई तक, इसको बोलते हैं रेडियस अल्ना। दो हड्डियाँ होती हैं रेडियस अल्ना। ये वाला भाग कलाई का जो जहाँ से मुड़ पा रहा है, ठीक है, इसको बोलते हैं हम, इसमें जो हड्डियाँ होती हैं उनको बोलते हैं कार्पल्स। और ये जो हथेली वाला भाग है, हथेली वाला भाग है, इसमें आप ऐसे काउंट कर सकते हैं एक दो तीन चार, चार अंगुलियों की हैं। और ये, ये वाला भाग है, इसको भी हम इसी के अंदर काउंट करेंगे तो ये हो जाती हैं पाँच। अंगुलियों के अंदर फिर चौदह हड्डियां होती हैं, तीन तीन तो चार उंगलियों में है। और अंगूठे में ये नीचे वाला पोर्शन हमने कार्पल्स के साथ काउंट किया था, सॉरी मेटाकार्पल्स के साथ काउंट किया था, तो इसको हम यहाँ फेलेंजेस में काउंट नहीं करेंगे। तो ये हमारे पास टोटल हो जाती हैं कितनी? चौदह हड्डियाँ। और इस तरीके से हाथ के अंदर हड्डियों की संख्या कितनी हो जाती है? साठ। अब हम बात करते हैं पैर की, ठीक है, तो पैर के अंदर कितनी हड्डियां होती हैं? देखिए आपके सामने, आपके सामने ये दिया हुआ है, आपके सामने जो ये पैर आप देख पा रहे हैं कितनी हड्डियाँ हैं आप देखिए, ठीक है। जांग वाला जो भाग है ये आप देख रहे हैं, जांग वाला जो भाग है यहाँ से, इसमें जो हड्डी होती है उसको बोलते हैं फीमर। शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है जिसे कहा जाता है फीमर, ठीक है। शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है जिसको कहते हैं हम फीमर। फीमर के बाद आता है पटेला। पटेला क्या है? घुटने के ऊपर, घुटने के ऊपर जिसको हम पाड़ी भी कहते हैं, और वो कहलाता है पटेला। क्लियर हुआ? ये है पटेला। उससे और थोड़ा नीचे चलते हैं, जिस तरीके से हमने हाथ में यहाँ पर देखी थी कोहनी से कलाई तक, ऐसे ही इसमें आप देखिए, ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे नीचे, घुटने से नीचे की तरफ, जैसे बिल्कुल हाथ में थी वैसे ही आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दो हड्डियां हैं, टीबिया और फिबुला, टीबिया और फिबुला। इसमें जो बाहर की तरफ है, जो बाहर की तरफ हड्डी होती है वो तो है फिबुला, और अंदर की तरफ जो पैर में हड्डी होती है वो है टीबिया। तो टीबिया और फिबुला ये दो हड्डियां होती हैं। फिर उसके बाद आ जाती हैं वही जैसे हमने कलाई में यहाँ पे पढ़ी थी, ऐसे एडी वाले जॉइंट पे टार्सल्स आ जाती हैं। उसके नीचे जो पंजे वाला भाग है उस पर मेटाटार्सल्स आ जाती हैं, और जो ये है फेलेंजेस वही अंगुलास्थि आती है। तो इसकी हड्डियों को टोटल काउंट करते हैं। देखिए फीमर एक, एक फीमर है, ठीक है, और ये एक एक हो जाती है टोटल दो। पटेला दोनों तरफ एक एक है तो ये हो जाती है दो। टीबिया फिबुला दोनों तरफ दो दो हैं तो ये हो जाती हैं चार, ठीक है। टीबिया फिबुला, टीबिया और फिबुला एक एक हड्डी हो गई, तो पैर में नीचे वाले भाग में दो हो गई और दोनों तरफ चार हो गई। फिर बात करते हैं टार्सल्स की। तो देखिए टार्सल्स यहाँ पे हमने जो पढ़ी थी कार्पल्स थी, और ये कार्पल्स होती है आठ आठ। यहाँ पे टार्सल्स की जो संख्या है वो है सात प्लस सात, ठीक है। मेटाटार्सल्स वही पांच प्लस पांच, और फेलेंजेस वही चौदह प्लस चौदह। और ये भी कितनी हो जाती हैं, ये भी सारी मिलाकर के अगर हम देखें तो ये हो जाती हैं साठ। क्लियर हुआ भाई? हमने पूरा कंकाल पढ़ लिया। पूरे कंकाल में क्या पढ़ा पहले? अक्षीय कंकाल, हमारी ये खोपड़ी वाला भाग है ना, ये खोपड़ी, चेहरा, खोपड़ी वर्ड जो होता है, खोपड़ी वर्ड का मतलब है ये गर्दन के ऊपर वाला भाग, जिसको हम यहां से काट दें तो ये जो फुटबॉल की तरह आपको दिखाई देगा, ये क्या है? खोपड़ी, ठीक है। अब इसमें अगर कपाल की बात आती है तो जहां पे बाल पाए जाते हैं वो वाला भाग कहलाता है कपाल, ठीक है। यहाँ एक हमारी हिंदू संस्कृति में अपने ध्यान हो तो एक होती है कपाल क्रिया, ठीक है। जब कोई शमशान में लेके जाते हैं तो ऐसा करते हैं कि उसका जो बड़ा बेटा है वो ऐसे कपाल में जो क्रियाएं होती हैं, तो वो कपाल क्रिया है, आप सब जानते हैं, मैं ज़्यादा ठीक नहीं लगता इसके बारे में ज़्यादा वर्णन करूं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, आ, ये कपाल हो गई और ये खोपड़ी है ऊपर वाली जिसमें 29 हड्डियां काउंट की हैं हमने यहाँ तक, ठीक है। चौदह, ये सॉरी आठ, चौदह और छः और एक, ठीक है। तो ये सब मिलकर के कितनी हड्डियां बन रही हैं टोटल, अब आप काउंट कर लीजिए। अक्षीय कंकाल, अक्षीय कंकाल के अंदर हमने कितनी पढ़ी हैं देखिए आपको बताया हुआ है। अक्षीय कंकाल में हमने पढ़ी हैं अस्सी। उसके बाद हमने पढ़ी हैं मेखला, तो आपको बता चुके हैं हम मेखला कौन सी, अंश मेखला, इसमें दो दो हड्डी चार, और श्रोणी मेखला जो कि कमर वाली है इसमें कितनी, दो, ठीक है। तो टोटल मेखला कितनी हो जाती हैं, मेखला हो जाती हैं टोटल छः। उसके बाद में हाथ, हाथ में साठ, पैर में साठ अब आप देखिए कितनी हो रही है भाई ये हड्डी, ठीक है, तो 120 और 80, 200 और 6, ये हो जाती हैं टोटल 206। इस तरीके से ये हमने पढ़ी हैं मानव के अंदर मिलने वाली कुल अस्थियां। क्लियर हुआ भाई? हमने पढ़ी है मानव के अंदर मिलने वाली कुल अस्थियां। अब आप जो ये देख पा रहे हैं, थोड़ा सा आ, हम आपको बता रहे हैं ये क्या है, ये है आपकी बैकबोन, मेरु रज्जु, ठीक है। तो देखिए हमने सारी हड्डियां पढ़ ली, अब हम इसको क्यों दिखा रहे हैं, तो इसका एक रीजन है, समझिए क्या रीजन है कि हमने अभी अभी अक्षीय कंकाल पढ़ा है और अक्षीय कंकाल में आपको हमने क्या बताया था, अक्षीय कंकाल में हमने बताया कि बैकबोन के अंदर जो हड्डियां होती हैं वो 26 होती है और हमने काउंट किए 26 होती है। लेकिन अगर आपसे अलग से पूछा जाए कि मेरुदंड में कुल कितनी कशेरुकाएं होती हैं, तो आप याद रखेंगे वो होती हैं 33। अब आप कहेंगे कि साहब ऐसे कैसे है, हम एक तो एक जगह तो 26 बोल रहे हैं, एक जगह हम 33 बोल रहे हैं, तो कौन सा सही होगा? ठीक है, तो भैया बात यह है, हमने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हड्डियां धीरे धीरे करके जुड़ जाती हैं और 306 से लास्ट में कितनी रह जाती हैं, 206। ऐसे ही मेरुदंड के अंदर कुल कशेरुकाएं जो आप ये देख पा रहे हैं इसके अंदर कितनी होती हैं, 33। ठीक है, 33। इसमें यहाँ पे ये रेड कलर में शो हो रहा है पूरे कंकाल में, ये है अपनी बैकबोन मेरुरज्जु, सॉरी मेरुदंड बोलेंगे, मेरुरज्जु इसके अंदर मिलती है। जैसे हम बोलते हैं ये खोपड़ी है, ठीक है, कपाल है, कपाल के अंदर मस्तिष्क मिलता है, तो ऐसे ही मेरुरज्जु मेरुदंड के अंदर मिलती है। अब यहाँ पे देखिए जो 33 हड्डियां आप देख पा रहे हैं, इनमें क्या होता है, जो लास्ट वाली हड्डियां होती हैं इनमें पांच हड्डी एक साथ जुड़ती हैं और चार हड्डी एक साथ जुड़ती हैं। तो पांच मिलकर के एक बना रही हैं, चार मिलकर के एक बना रही हैं और 24 हड्डियां अलग अलग होती हैं। तो 24, 25, 26, इस तरीके से आपको याद रखना है। अगर अलग से प्रश्न आता है तो कितनी हड्डियां होती हैं, कितनी हड्डियां होती हैं, 33 कशेरुकाएं होती हैं। और इसका जो सबसे ऊपर वाला भाग है, जहां से ये खोपड़ी जुड़ी हुई है, सबसे ऊपर वाले पार्ट में, इसको कहा जाता है एटलस। एटलस कड़ी होती है और एटलस, हाँ, बस हो गया, ठीक है, एटलस होती है। और एटलस क्यों कह रहे हैं इसको, एटलस इसकी कह रहे हैं कि आप लोगों ने देखा होगा एक एटलस साइकिल आती है, उसका ऐसे मोनोग्राम होता है कि एक व्यक्ति और सर पे पूरी ब्रह्मांड को रखा हुआ है। तो पाश्चात्य देशों में इसको एटलस उस देवता को माना जाता है जिसने पूरे ब्रह्मांड को उठा रखा है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, ब्रह्मांड है, इसलिए ये मानते हैं हम कि ब्रह्मांड किस पे टिका है, एटलस पे। तो इस ग्रेव कशेरुका की सबसे टॉप वाली भाग को हम बोलते हैं एटलस। Thank you, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।